दूसरी बात आपको बता दें कि जितने सक्सेसफुल लीडर हैं, चाहे वो उड़ीसा में नवीन पटनायक हों, चाहे वो आप ममता बनर्जी हों, चाहे बिहार में नीतीश कुमार हों, इनके साथ एक ब्यूरोक्रेसी का ग्रुप हावी तो दिखाई पड़ता है, ये बात आप जान लीजिए। और इन सब लोगों का एक ही कहना है कि भाई लोकतंत्र का हिस्सा है ब्यूरोक्रेसी। अगर आप कार्यकर्ता को बहुत ज्यादा हावी होने देते हैं तो फिर आप कहने लगते हैं कि गुंडा राज आ गया है, क्योंकि समाजवादी पार्टी के शासन में कार्यकर्ताओं का उस स्तर पर हावी होना भी कानून के खिलाफ चीजें जाती है, या आरजेडी के शासन में कार्यकर्ताओं का उस तरीके से हावी होना और मंच पर यह दिखाना कि मुख्यमंत्री कह रहे हो डीएम से कि जरा खैनी तंबाकू बनाओ, तो वो मैसेज भी बड़ा गलत जाता है। मैं वो कहना चाह रहा था, ब्यूरोक्रेसी, कार्यकर्ता, संगठन, इन सबके बीच में संतुलन बनाना ही एक अच्छे नेता की पहचान होती है। मुझे लगता है यह भी नहीं दिखना चाहिए कि ब्यूरोक्रेसी को हम अपने पैर के नीचे मसल देंगे, वो भी बेहतर मैसेज नहीं देता है। तब फिर लगता है कि कानून पर, आ, वो अपराध पर जो है कानून की आ, मजबूत पकड़ नहीं है, सिकंजा कस नहीं पाता, तब लगता है चलिए जो हो रहा है उसको होने दीजिए, और इसलिए फिर बहुत तरह तरह की बातें होने लगती है। आलोक वत्स जी, सुनील जी कह रहे थे, आप सुन रहे होंगे, ये सच बात है कि प्रधानमंत्री 241 सीट जीते हैं और प्रधानमंत्री जीते हैं तो 303 से 241 तो हार तो हुई है, कम तो हुआ है, लेकिन 241 सीट भी तो मोदी के ही नाम पर आया है। पर ये जो ग्राफ नीचे गिरा है, ये जो ग्राफ नीचे गिरा है, क्या आप मान रहे हैं कि पार्टी जमीनी मुद्दे से, क्योंकि इस बार कोई नेशनल इश्यूज नहीं था जो कि बहुत इमोशनल इश्यूज हो जिससे लोगों को कनेक्ट कर सकें, तो क्या आप मानते हैं कि जमीनी मुद्दे से पार्टी दूर होती जा रही है? क्योंकि अगर आप बिहार की भी बात करें तो बिहार में भी नौजवान अब रोजगार की बात कर रहे हैं, नौकरी की बात कर रहे हैं। बड़े बड़े नेताओं के जीत का मार्जिन गिरिराज सिंह साढ़े चार लाख से इक्यासी हजार पर पहुंच गए। और आप किसी को भी उठा करके देख लें, नित्यानंद राय दो लाख सत्तर हजार से साठ हजार पर पहुंच गए। तो यह सवाल यह उठ रहा है कि मार्जिन गिरा है फिर भी तीस दस तो हो ही गया। अब लोग बहुत तरह की चीजों की मांग करने लगे हैं। क्या एंटी इनकम्बेंसी आ भी है या BJP जमीनी मुद्दों से काफी दूर खिसक गई है? क्या आपको दिखाई पड़ता है? क्योंकि उत्तर प्रदेश को लेकर के कोई नहीं कहता था कि उत्तर प्रदेश में स्थिति 33 पर पहुंच जाएगी, यह कोई नहीं कहता था, और कहता भी होगा तो उसकी आवाज सुनी नहीं जा रही थी।
देखिए पंकज जी, सारे प्रकांड विद्वानों ने विद्वानों ने तो सब कुछ कह ही दिया, अब जो बचा खुचा है वो थोड़ा बहुत मैं भी आपको बता दूं। सबसे पहला कि भाजपा का,
अरे तो आप भी कोई कम विद्वान थोड़ी हैं।
चलिए आप ऐसा मानते हैं इसके लिए धन्यवाद। सबसे पहली बात कि भाजपा का पूरी तरीके से कांग्रेसीकरण हो चुका है। व्यक्ति हावी है पार्टी के ऊपर, जैसा कि सुनील शुक्ला जी ने भी कहा, मोदी की गारंटी, संकल्प पत्र मोदी के नाम से।
नहीं देखिए, मुझे एक चीज मुझे एक चीज पुख्ता तौर पर पता, पता है कि जिस दिन Twitter पे लिखा जाने लगा एक्स पर मोदी का परिवार, संघ में इसको लेकर के गहरी आपत्ति थी कि हम व्यक्तिवाद से दूर रहते थे, आखिरकार ये ऐसा क्यों लिखा जाने लगा, इस बात को मैं जानता हूं।
संघ ने संघ संघ ने संघ मुझे एक चीज बताइए, एक चीज बताइए, आप इस बात को जानते हैं, संघ भी जानता है, तो संघ ने किया क्या? बहुत सी चीजों पर संघ खुश नहीं था, लेकिन किया क्या संघ ने, ये भी तो जानने की का अधिकार है। पेरेंट बॉडी था है आरएसएस, उससे निकली हुई ये संगठन है, उसको ये कंट्रोल करता है। समन्वय की बैठकें होती है हर दो महीने पे, क्या किया उन्होंने? और दूसरी चीज, जो राम मंदिर का इतना हाइप करके इन्होंने सब कुछ किया, काठ की हांडी नहीं चढ़ा सके इस बार कहीं भी। तीसरी चीज, वर्कर को जिस तरीके से इन्होंने निगलेक्ट किया, सिर्फ वर्कर को वोट लेने तक या वोट दिलवाने तक, उसके बाद कोई उसको पूछता नहीं है, मारा मारा फिरता है। दूसरे दल के लोग आ गए, 116 टिकट दिया गया है लोकसभा में दूसरे दल से आए लोगों को। 1980 की पार्टी है, हमारे पास क्या लोग नहीं थे जो चुनाव लड़ सकते थे? तो ये प्रकार अगर आप सत्ता में बने रहेंगे तो यही हसर करेगी जनता आपका, ना आपको ऊपर भेजेगी ना आपको नीचे भेजेगी, बीच में लटका के रखेगी। अब आ रहे हैं, अब आ गए हैं मुद्दे जिनके ऊपर रसाकसी होगी। आज हाईकोर्ट ने पटना में रिजेक्ट कर दिया नीतीश कुमार के पैंसठ परसेंट के रिजर्वेशन को। अब क्या करेंगे नीतीश कुमार? उनको तो रिजर्वेशन चाहिए हर हालत में। अगर सुप्रीम कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दिया तब क्या करेंगे नीतीश कुमार?
नहीं, पर एक चीज एक चीज मैं डॉक्टर सुनील कौशिक, नहीं आप ठीक कह रहे हैं, एक, एक चीज डॉक्टर सुनील कौशिक मैं आपसे पूछना चाहूंगा, ये बुलडोजर की राजनीति एक समय बहुत चमकी, बहुत पनपी, इसकी मांग दूसरे प्रदेशों में भी होने लगी।
नरेंद्र मोदी जी के छाती पर बैठ जाएंगे।
लेकिन मैं कुछ उत्तर प्रदेश के एमएलए से ही बात कर रहा था, मैं नाम नहीं लूंगा, वो कहने ये लगे कि लेखपाल की ताकत इतनी बढ़ गई थी कि वो एक नोटिस चस्पा कर देता था और उसको कोई कह नहीं सकता था, और इसमें बहुत ज्यादा घूसखोरी भी बढ़ गई थी और किसी का भी घर गिरा दिया जाने लगा था। जिस बुलडोजर की वजह से वोट ज्यादा मिलते थे वो इस बार चुनाव में बैकफायर कर गया। क्या यह जमीनी हकीकत है क्या?
देखो पंकज जी, मैंने मैंने पहले भी कहा था, बुलडोजर की राजनीति जब शुरू हुई उसके बाद फिर क्या हुआ, तमाम जगह से ऐसे आरोप प्रत्यारोप होने लगे जहां बुलडोजर लेकर के प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा दुरुपयोग किया गया। उसको कौन रोकेगा? और ये मुख्यमंत्री को कहना भी पड़ा कि जब तक आप बुलडोजर चलाएं, गरीब असहाय जो लोग हैं जब तक उनको बसाने की प्रक्रिया कंप्लीट न हो जाए तब तक वहाँ बुलडोजर नहीं चलेगा। एक बार आप समीक्षा करके बुलडोजर चलाएंगे। और एक एग्जाम्पल मैं आपको दे दे रहा हूँ, फिरोजाबाद जनपद में एक व्यक्ति द्वारा सरकारी जमीन पर कब्जा करके बिल्डिंग बना दी गई। जिला अध्यक्ष ने कई बार डीएम से कहा, वहां के सांसद ने कई बार डीएम से कहा, कोई कार्रवाई नहीं हुई। और जब मैंने फ़ोन किया उसको देख करके, तो जब लेखपाल और कानून गो वहां गए तो उन्होंने क्या कहा, हंसी आती है, उन्होंने कहा कि इस बिल्डिंग पे राम मंदिर, शिव मंदिर और शनि मंदिर लिखवा दीजिए निजी निवास की जगह। और वो वो जो निज निवास की पटिया उखाड़ करके वहां शिव मंदिर और राम मंदिर और शनि मंदिर लिखवा दिया गया और वो रिपोर्ट डीएम को भेजी गई। जब डीएम से पिछले विजुअल दिखाए गए और आगे के विजुअल दिखाए गए तो डीएम भी ऐसे कि लेखपाल ये भी कर सकता है क्या? आप लेखपाल ने एक ऐसा फॉर्मूला दे दिया जिस पर कार्रवाई रुक जाएगी। योगी जी का शासन है, आप मंदिर लिखवा दीजिए इस पर, मंदिर लिखवा दिया गया। जब प्रेस डीए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने कहा, फिर मैंने ये कहा कि आपसे नहीं हो रहा है तो क्या शासन स्तर से जांच कराई जाए, तब उस पर एसडीएम ने 122 की कार्रवाई की। पांच साल अध्यक्ष और सांसद कहते रहे कार्रवाई नहीं हुई। तो ये लेखपाल की भूमिका तो है, इसमें तो कोई मान, मानने वाला है ही नहीं, क्योंकि जब तक लेखपाल की रिपोर्ट नहीं जाएगी तब तक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी और एसडीएम भी कुछ नहीं कर पाएगा।
एक चीज पंकज जी मैं कहना चाहूंगा,
हाँ,
मुझे 10 सेकंड का टाइम दें।
ऐसी स्थिति में
मैं मैं आ रहा हूं आलोक जी, आ रहा हूं आपके पास। हाँ,
मैं वही कह रहा हूं, और जो सुनील जी कह रहे थे, मैं मैं, मैं इस बात से सहमत नहीं हूं कि वो दो मंत्रियों ने कह दिया कि साहब मुसलमानों का और, और यादवों का वोट नहीं मिला। आठ परसेंट साढ़े आठ परसेंट वोट कम हुआ है। मुसलमानों का वोट परसेंट पिछली बार कितना मिला था आप देख लीजिए, यादवों का वोट या दोनों को कट कर दिया जाए तो मुझे लगता है बारह परसेंट से नीचे वोट वोट बैंक हो जाना चाहिए था। और ओवरऑल बात करें तो डेढ़ परसेंट वोट कम हुआ है देश में।
तो ये कहना जो जो बड़ी सीटें थीं, जहां लग रहा है कि 160 से ऊपर ऐसी सीटें थीं या 2 लाख से ज़्यादा की बड़ी हार जीत थी, वहां वोट प्रतिशत कम हुआ है। लेकिन जहां छोटी छोटी चीज़ें थीं वहां वोट प्रतिशत बहुत ज़्यादा कम नहीं हुआ। और वही कार्यकर्ताओं की नाराजगी, जिस सेक्टर में मैं रहता हूं, आलोक जी जानते हैं, पूरा BJP का 95 परसेंट और वोट प्रतिशत आप देखेंगे तो 28 परसेंट वोट बैंक वोटिंग पड़ी वहां पे। कहां जाएगा ये? तो ऐसी स्थिति में ये वो सिर्फ कुछ नहीं, आ, बूथ पर पहली बार मैंने देखा कि एसी हॉल बनाया गया, सोफे डाले गए, कॉफी चाय ग्रीन टी की व्यवस्था थी, तब वोट प्रतिशत 28 परसेंट था वहां का। तो ऐसी स्थिति में तो समझना पड़ेगा। और जब मैंने चर्चा की वहां पे, गवर्नर साहब भी उसी सेक्टर में रहते हैं, पूर्व गवर्नर साहब भी उस सेक्टर में रहते हैं, क्या कहा जाए, बोले सुनने वाला कोई है ही नहीं, कहां जाएंगे वोट डाल करके। इंस्पेक्टर आएगा तो कुछ भी कह जाएगा, चौकी इंचार्ज आएगा तो कुछ भी कह जाएगा, सुनने के लिए तैयार नहीं है। तमाम यहाँ अधिकारी हैं, वहाँ वहाँ सुनने के लिए तैयार नहीं है। तमाम ऐसी मांगें नोएडा के उद्योगपतियों की हैं जो कई बार नोएडा अथॉरिटी के अधिकारियों से हुई और बाय the हुए टाइम टाइम फेस फेस कई बार। ये आलोक जी जानते हैं कि उस यूनियन के अध्यक्ष भी मेरे सेक्टर में रहते हैं।
चलिए आल, आलोक आलोक जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
तो ऐस
देखिए, मैं इतना ही कहूंगा कि सब लोगों ने सारी बातें कह दी जो जो उपयोगी थी। एक चीज जो है जिस पर अभी थोड़ा सा प्रकाश मेरे मित्र डॉक्टर सुनील कौशिक ने डाला है, एक भी फाइल पंकज जी किसी भी सरकारी दफ्तर से आप बगैर स्पीड मनी दिए मूव करवा दो, जो कहोगे मैं हार जाने को तैयार हूं। किसी भी तरीके का फाइल, इसका मतलब
तो क्या क्या महेंद्र सिंह जी, क्या महेंद्र सिंह जी करप्शन और बढ़ गया?
घूसखोरी चरम सीमा पे है।
करप्शन भी हार की बड़ी वजह है, करप्शन और बढ़ गया।
करप्शन बढ़ गया और करप्शन का रेट बढ़ गया मोदी जी और मोदी जी और योगी जी के नाम पर।
ये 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 भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार उन्मूलन की बात होती रही, विपक्षियों के घर पे ईडी सीबीआई पहुंचती रही, लेकिन एक भी फाइल बिना पैसे का मूव नहीं कर रहा था। मतलब क्या मान लिया जाए कि भ्रष्टाचार भी बड़ा मुद्दा था जिससे जनता त्रस्त हो गई।